हेलो बच्चों, तो अब तक हमने पढ़ा था अमीर खुसरो के जो पढ़े थे दोहे। आज हम पढ़ेंगे अमीर खुसरो की मुकरियाँ किस तरह से है वो एक पहेली, मुकरियों को मतलब कहते हैं पहेली ही, तो किस तरह से एक पहेली देते हैं और फिर उसका अर्थ कुछ और निकलता है। तो ये खुसरो की कह लीजिएगा बड़ी पसंदीदा विधा थी। तो यहाँ पर हम चल, चलते हैं पहली आपकी मुकरी पर। आप हिले वह मोए हिलावे, वाका हिलना मोको भावे, हिल हिल के वह हुआ निसंक नसंखा, हे सखी साजन ना सखी पंखा। तो यहाँ मुकरियों से उद्धृत है और इसमें पहले कोई सांकेतिक वर्णन कर जिज्ञासा व्यक्त की जाती है, फिर अंत में उस जिज्ञासा को शांत किया जाता है, उत्तर दिया जाता है। मुकरी का ये विशेषता है इसकी। तो खुसरो कहते हैं कि वह स्वयं भी हिलता है, आप हिले वह स्वयं भी हिलता है और मुझे भी हिलाता है, क्योंकि हम हाथ से हिलाते हैं उसको चलाते हैं तो, और मुझे भी हिलाता है। वाक का हिलना मोह को भावे, उसका हिलना मुझे अच्छा या सुखदायक लगता है, क्योंकि हवा आती है तो सुखदायक लगता है। हिल हिल के वह हुआ नसंखा, वह हिल हिल कर अर्थात लगातार हिलने से कुछ कमज़ोर हो गया है, धीरे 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 वो अपने हिलाओ नहीं हिलाओ तो वो बंद हो जाता है, तो कमज़ोर हो गया है। वर्णन करने वाले से पूछा गया कि क्या वह प्रियतम है, ए सखी, कि हे सखी क्या वह प्रियतम है, तो इसका उत्तर दिया गया कि नहीं, वह तो पंखा है, अर्थात पंखा ही हिलता तथा दूसरों पर हवा करके गर्मी में सुख देता है। तो यहाँ भाषा तत्सम एवं सरल सुबोध भी है। और अगला फिर लेते हैं। ऊंची अटारी पलंग बिछायो, मैं सोई मेरे सिर पर आयो, खुल गई अखियाँ भई आनंद, ए सखी साजन ना सखी चंद। तो खुसरो कहते हैं कि हे सखी, मैं जब ऊंची अटारी पर पलंग बिछाकर सोई तो वह मेरे सिरहाने या सिर पर आ गया और खुल गई अखियाँ भई आनंद, तब मेरी आंखें खुल गई तो उससे देखकर मुझे बहुत आनंद हुआ। ए सखी साजन, तो वो कहती है हे सखी, जिज्ञासा करने वाले ने पूछा कि क्या वह प्रियतम था, तो उत्तर दिया दिया गया कि नहीं सखी, वह तो चंद्रमा था। अब यहाँ समासोक्ति अलंकारों का प्रयोग हुआ है, यहाँ अलंकार का प्रयोग हुआ है बच्चों। आगे, लपट लपट के वाके होई, छाती पांव लगा के सोई, दांत से दांत बजे तो ताड़ा, ए सखी साजन ना सखी जाड़ा।
तो खुसरो वर्णन करते हैं कि हे सखी, मैं रात में लिपट लिपट कर उसकी बन गई, अर्थात उसी से घिरी रही, क्योंकि रात में कितना भी जतन कर लो, वो जो सर्दी है वो इतनी तंग करती है, सताती है, तो कहते वो उसी में ही मैं घिरी हुई रात भर पड़ी रही, तो घिरी रही और छाती पर पाँव रख, छाती पाँव लगा के सोई, छाती पर पाँव रख कर अर्थात समेट करके पाँव को छाती में, पैरों को छाती तक सिकोड़ करके मैं सोई। दांत से दांत बजे तो ताड़ा, सोते समय मेरे दांत से दांत बजे, अर्थात सर्दी में ठिठुरन से दांत बजने लगे, तो उसने मुझे ताड़ा, यानी मैंने समझा। ए सखी साजन ना सखी जाड़ा, कि वो कहते हे सखी साजन, सुनने वाले ने पूछा कि क्या वह प्रियतम था, तो उत्तर दिया गया नहीं सखी, वह तो जाड़ा यानी सर्दी थी। दांत से दांत बजना मुहावरे का यहाँ प्रयोग हुआ है बच्चों। आगे चलते हैं। सेज पड़ी मेरी आँख, मेरे आँखों आया, डाल सेज मोई मजा दिखाया, किससे कहूँ मजा मैं अपना, ए सखी साजन ना सखी सपना। तो खुसरो के वर्णन के अनुसार एक सखी ने कहा कि जब मैं सैया पर लेटी तो वह मेरी आंखों में आया, सैया पर लेटाकर उसने मुझे खूब आनंदित किया। किससे कहूँ मज़ा मैं अपना, उससे मिले आनंद या खुशी का वर्णन मैं किससे कहूँ, ए सखी साजन ना सखी सपना। तो सुनने वाले ने प्रश्न किया कि क्या वह प्रियतम था, उत्तर दिया गया नहीं सखी, वह तो सपना सपना था। तो यहाँ पर ब्रजभाषा तत्सम तद्भव शब्दावली का प्रयोग हुआ है, समासोक्ति अलंकार है बच्चों। अगला, अगली मुकरी है। शोभा सदा बढ़ावन द्वारा, आँखों ते छिन होत न न्यारा, आए फिर मेरे मन रंजन, भाए फिर मेरे मन रंजन, ए सखी साजन ना सखी अंजन। तो खुसरो के वर्णन अनुसार है कि एक सखी ने कहा कि वह हमेशा आँखों की शोभा बढ़ाने वाला है, आँखों से वह क्षण भर भी अलग नहीं होता है तथा जब भी वह आए मेरे मन को आनंद मिलता है। यह वर्णन सुनने पर पूछा गया कि क्या वह प्रियतम था, उत्तर दिया गया कि नहीं, वह तो अंजन यानी काजल था। तो यहाँ पर भी खड़ी बोली का ही प्रयोग हुआ है। अगला है तुम्हारे एग्जाम की दृष्टि से अगला लगा लो बच्चों, क्योंकि इनका गीत है, दो गीत है तुम्हारे कोर्स में, और ये गीत तो संगीत में भी कह लो और हर एक के मुंह पर भी कह लो, चाहे राग रागिनी का जिसको भी कह लो, अगर थोड़ा सा भी भान है तो उसको भी बड़ा प्रिय लगता है। तो अगला है कि छाप तिलक सब छीनी रे मुझसे नैना लग मिलाई के। तो यहाँ पर है खुसरो अपने गीत में, इसमें खुसरो ने अपने गुरु के द्वारा आध्यात्मिक ज्ञान देने से स्वयं को भाग्यशाली बताया है तथा गुरु पर न्योछावर होने का भाव व्यक्त किया है।
ओलिया निजाम, ओलिया है उनके, निजामुद्दीन ओलिया उनके गुरु थे, तो उसी को ही उन्होंने ये पद है वो समर्पित किया है। तो खुसरो कहते हैं कि गुरु ने मुझसे नेत्र मिलाकर अर्थात प्रेम पूर्वक अपनाकर छाप तिलक सब छीनी रे मुझसे नैना मिलाई के, तो मुझे प्रेम से अपना करके नेत्र मिला करके अर्थात प्रेम पूर्वक अपना अंगीकार करके मेरे कोरे बाहरी दिखावे के आचरण को मिटा दिया है। सब छीनी रे मोसे नैना मिलाई के, तो मुझे प्रेम में स्वीकार करके छाप तिलक होता है, यानी मस्तक पर तिलक लगाना, छापा लगाना, दिखावा करना, तो मुझे प्रेम से अंगीकार करके मुझे मेरे जो बाहरी दिखावा था उन सबको उन्होंने मिटा दिया है और मुझे बाह्याडंबर से मुक्त भी कर दिया है। प्रेम भट्टी का मधुआ पिलाई के, उन्होंने प्रेम रूपी भट्टी से निर्मित ज्ञान रूपी शराब को पिला करके मुझे मदमस्त या आनंद मग्न कर दिया है। मतवारी कर लीनी रे मोसे नैना मिलाई के। फिर कहते हैं गोरी गोरी बैयाँ हरी हरी चूड़ियाँ, इस तरह उन्होंने मुझ पर अपना प्रेम भाव व्यक्त किया है। आगे वो कहते हैं उन्होंने मेरी हरी चूड़ियों वाली गोरी बाहों को पकड़कर अर्थात भौतिक अलंकरणों, जो हम भौतिक सांसारिक जितनी भी वस्तुएं होती है, अलंकरण होते हैं, दिखावा होते हैं, अंगों पर लगाने वाले सजाने वाले जो हमारे कह लीजिए गहने उपकरण होते हैं, तो भौतिक अलंकरणों एवं अंगों से युक्त मेरी लौकिक देह को अपनाकर इसे ज्ञान चेतना से मंडित कर दिया है। इस प्रकार बैया पकड़ कर घर धर लीनी रे मोसे नैना मिलाई के, तो इस प्रकार मैं गुरु द्वारा प्रदत्त आध्यात्मिक प्रेम के रंग में रंग गया हूँ। गुरु की प्रेमानुभूति से मैं नई चेतना वाला बन गया हूँ। बल बल जाऊँ मैं तोरे रंग रजवा, अपनी सी रंग दीनी रे मोसे नैना मिलाई के। तो मेरे गुरु ने मुझे अपने से रंग, गुरु की ऐसी कृपा, वो कहते हैं कि हम गुरु मुझे हैं, इस प्रकार गुरु द्वारा प्रदत्त आध्यात्मिक प्रेम के रंग में रंग गया हूँ। गुरु की प्रेमानुभूति से मैं नई चेतना वाला बन गया हूँ। तो गुरु की ऐसी कृपा पर मैं बलिहारी जाता हूँ। मेरे गुरु ने मुझे अपने से रंग में रंग दिया है, अर्थात अपनी ही तरह आध्यात्मिक ज्ञान चेतना से संपन्न बना दिया है। इस कृपा दृष्टि के लिए मैं अपने गुरु निजामुद्दीन औलिया पर स्वयं को न्योछावर करता हूँ। खुसरो निजाम के बल बल जाए, तो निजामुद्दीन औलिया पर खुसरो है, वो कहते हैं मैं बारंबार न्योछावर होता हूँ। मोहे सुहागन की नीरे मोसे नैना मिलाई के। क्यों होते हैं कि गुरु ने ऐसा दिव्य ज्ञान या आध्यात्मिक दृष्टि देकर मुझे सौभाग्यशाली बना दिया है, मुझे संसार के समस्त आडंबरों एवं ज्ञान से मुक्त कर दिया है, अज्ञान से मुक्त कर दिया है, और यह मेरा परम सौभाग्य है।
तो यहाँ पर प्रतीकात्मक शब्दों का प्रयोग किया गया है बच्चों। गोरी बहियाँ, सुहागन, छाप तिलक इसी प्रकार के शब्द हैं जो प्रतीकात्मक हैं। और पुनरुक्ति प्रकाश, अनुप्रास, यमक, रूपक एवं काव्यलिंग अलंकारों का प्रयोग हुआ है। भाषा सरल सुबोध है, तत्सम तद्भव मिश्रित है। बाकी हम कल करेंगे। लास्ट पद है वैसे तो ये, नहीं दो पद और हैं तुम्हारे कोर्स में, तो वो हम कल करेंगे बच्चों। धन्यवाद।